मैंपूर तहसील मुख्याले से 35-40 किलोमीटर दूर ग्राम पंचाज जांगला के आशूरित ग्राम कुरू भाठा के वाड़ नमबर 12 में इस सोलर प्रांट का बैटरी 5-6 महिना से खराब हो जाने के कारण कुरू भाठा के ग्रामिड अंधेरे में राद कुजारनी को मजबूर है ग्रामिडो दौरा क्रेडा ओफिस के करमचारियों को फोन की मादर से अवगत कराया किया है लेकिन 5-6 माह होने के बावजूद भी अभी तक विभाग दौरा ठीक नहीं किया गया जिसके जलते घरेलू उप्योगी इलक्ट्रोनिक चीज और बाकी इलक्ट्रोनिक चीजों का उप्योग नहीं हो पा रहा है और अंधेरे में राद कुजारने को ग्रामिड बेबस थैं खास बात है कि क्रेड़ा ओफिस के कर्मेचारियों को जानकारी होनी के एक माह बाद भी ठीक करना मुनासिब नहीं सन्वे और गाउं के दूसरे वार्ड के सोलर प्लांट में जोड़ दिये हैं जिसके करणवा प्लांट भी उसी के हालत में है वार्ड नमर बारा के पंच धंसिंग नागवंशी ने जानकारी देते हुए बताया कि बैटरी खराब हो गई है बनाने वाले कर्मचारी बनाने आते तो हैं यगिन बनने के बाद कुछ दिन चलता है फिर खराब हो जाता है इसके संबन में वर्तमान सर्पंच पती हेमंद कुमार नेताम से पूछने पार कर्मचारी यों को जानकारी देकर जल्द से जल्द ठीक करने की बात कही गई क्या नाम है आपका धन सिंग नागवन सिंग पंचयद कपन्च प्रतैसियं हुँ बारान नमर वाड का मेरे बारान मरवाड में लाइट का समस्या बहुत है प्रपोट आंध्यलामें पड़े हैं इसमें बच्चों की पढ़ाई के लिए प्रिस्टन जलना पढ़ रहा है किटना मेंन हो एक मैना हो गया अभी तक कब एत ररे रहे हैं कुछ चलता है कुछ समय के लिए घंटा उसके बन राद बर तो इसके संबन्द में आपके जन पर देनी से सीकायद किये हैं में तक कि वर्थमान सर्पंज से इसके संबन्द में सब्सक्राइब कोई ध्यान नहीं हो रहा है ठीक है आपके पंचयद में कुरुमाटा की कुरुमाटा गाउं में वाड नम्मर बारा में छे साथ महना से बैटरी खराफ है जिसके चलते ग्रामिर लोग अंदरे में जीवन यापन कर रहे हैं इसके संबन्द में क्या बोलना चा अधिकारी लोगों कई बार अला अधिकारियों को करेड़ा विवाग को अवगत करा चुके हैं फिर भी बेट्री पेट्री नहीं बदल रहे हैं तो आगे अब क्या करना चाहते हैं आगे और अधिकारी से भी बात करके देखेंगे दो चार दिन में लगाएंगे करके बोल गरिया बंग से परमेश्वार राजपूत की रिपोर्ट